विकास का कोई भी काम शहर में हो तो लगता है कि लोगों का जीवन और भी आसान बनेगा, पर छतरपुर में सड़क चौड़ीकरण और पुलिया का निर्माण कार्य लोगों की जान जोखिम में डाल रहा है। निर्माण कार्य इतना घटिया है कि पुलिया में स्कूल की बस ही धंस गई। यूं तो विकास कार्य के लिए लाखों करोड़ रुपए के फंड सरकार देती है, पर फंड का खर्चा कहां पर होता है इस बात का आकलन करना बड़ा ही मुश्किल काम रहता है। जनता असमंजस में रहती है कि आखिर ये कैसा विकास हो रहा है जो लोगों का जीवन बेहतर करने के बजाय और मुश्किल में डाल रहा है। छतरपुर नगरपालिका के सिविल लाइन थाना क्षेत्र के पन्ना रोड पर सड़क चौड़ीकरण का काम चल रहा है, जिसमें पुलियाओं का निर्माण भी किया जा रहा है। जब एक स्कूल बस पुलिया के ऊपर से निकली तो हाल ऐसा हुआ कि बस ही पुलिया में धंस गई। वो तो भला हो कि बस में स्कूली बच्चे मौजूद नहीं थे, वरना स्थिति और भयावह हो सकती थी। स्कूल बस पुलिया में फंसने से यातायात भी बुरी तरह बाधित हो गया। इसके बाद जैसे तैसे क्रेन की मदद से बस को वहां से निकाला गया। इस मामले में नगरपालिका की सीएमओ माधुरी शर्मा का कहना है कि पुलिया का निर्माण कार्य अभी चल रहा है। आसपास के रहने वाले लोगों को पहले ही सूचना दी गई थी कि पुलिया के ऊपर से भारी वाहन ना ले जाएं। भारी वाहन के पुलिया के ऊपर से गुजरने की वजह से ही इस तरह की स्थिति बनी है।
परसों ही निर्माण कार्य हुआ था और अभी वो पूरी तरह सेट भी नहीं हो पाया था। आसपास के लोगों को, संबंधितों को, सभी को सूचित किया गया था कि यहाँ से किसी भी प्रकार का कोई वाहन ना निकाला जाए, परंतु फिर भी भारी वाहन के निकलने से वह पुलिया क्षतिग्रस्त हुई है। काम होने के लिए, सेट होने के लिए उसकी एक समयावधि होती है। अगर समयावधि से पूर्व हम कुछ भी उस पर कार्य प्रारंभ कर देते हैं तो इस तरह की क्षतिग्रस्त होने की संभावना रहती है।
आप देख रहे हैं dakhal news.